हेलो एवरीवन, आज हम लोग Television Engineering के एक टॉपिक Image Continuity, कोई भी इमेज या पिक्चर जो हमारे स्क्रीन पर डिस्प्ले होता है, जिसका स्कैनिंग होता है, उस पार्टिकुलर इमेज की कंटिन्यूटी के बारे में जानेंगे कि क्या होते हैं Image Continuity और किसी भी इमेज को जो हमारा आइज़ है वो कितने समय तक अपने रेटिना पे उस पार्टिकुलर इमेज को बनाए रखता है और ये कंटिन्यूटी है क्या। तो इसके बेसिक्स टर्म को हम जानेंगे, बेसिक्स डेफिनेशन को जानेंगे Image Continuity को, और इसके पैरामीटर्स को जानेंगे कि क्या है Image Continuity के पैरामीटर्स, मतलब Image Continuity को कौन इफेक्ट करता है और किसके कारण हमें कोई भी पिक्चर के मोशन और उस पिक्चर के क्लियरिटी डिटेल के बारे में जहां हमें कैसे पता चलता है। तो Image Continuity के बारे में आज का हमारा ये लेक्चर होगा। Image Continuity के बारे में जो सबसे अहम बातें हैं वो ये है, it is necessary to present the picture to eye in such a way that an illusion of continuity is created and any motion in the screen appears on the screen tube screen as a smooth and continuous change. तो ये कहने का मतलब ये, ये कहना चाह रहा है कि कोई भी इमेज, कोई भी इमेज यदि हमारे टेलीविज़न पर टेलीवाइज्ड होता है तो उसके मोशन में कंटिन्यूटी हो, उसके, उसके इमेज में क्लियरिटी हो और वो एक स्मूथ कंडक्शन हो, मतलब जो भी चेंजेज हो रहे हैं वो कंटिन्यूस चेंजेज होने चाहिए, स्मूथ होना चाहिए और उस पिक्चर में कंटिन्यूटी होना चाहिए। पिक्चर किसी भी तरह से ब्रेक नहीं होना चाहिए स्कैनिंग के बाद। कहने का मतलब क्या है, यदि Image Continuity हमारा है तो पिक्चर पूरा क्लियर दिखाई देगा और कहीं भी इमेज या पिक्चर के किसी भी पार्ट में हमको किसी तरह का डिले नहीं दिखेगा। यदि Image Continuity हमारा नहीं होता है, कोई इमेज हमारा कंटिन्यूअस नहीं हो पाता है, तो किस तरह से होंगे, वो उसका क्या आउटकम्स होगा, उसे मैं एक आपको पिक्चर से दिखाता हूँ। Image Continuity यदि मेंटेन नहीं हो पाए किसी भी पिक्चर में, किसी भी आपकी इमेजेस में यदि Image Continuity नहीं होता है तो कुछ इस तरह के चीज़ देखने को मिलता है कि हमारा Image Continuity नहीं हो पाया है, इसके कारण पिक्चर डिले हो जाता है और पिक्चर में एक तरह का ब्रेकेज होता है, ब्लॉकेज होता है। वो ब्लॉकेज आप देख सकते हैं। ये कुछ मूवी है जिसमें ये मिस्टेक देखा गया है जो ये बताता है कि इस इमेज में Image Continuity की कमी है, इसका मतलब इसलिए ये पिक्चर जो हमारा है वो ख़राब हो चुका है और ये जो इमेज है सही से नहीं दिख रहा है। इसका रीज़न एक ही है कि इमेज कंटिन्यूसली स्कैन तो हुआ लेकिन वो सही से प्रोजेक्ट नहीं हुआ हमारे स्क्रीन पर, जिसके कारण इमेज कहीं ना कहीं ब्रेक हो गया है और इसके कारण ये समस्या देखने को मिलता है। ये एक इमेज डिसकंटिन्यूटी का एग्जाम्पल है। Image Continuity को पाने के लिए Image Continuity को हम यदि हमें अचीव करना है तो कुछ उसके सर्टेन है, कुछ सर्टेन उसके पैरामीटर्स है, उसको समझना होगा। वो क्या है? वो ये है, to achieve this advantage it is taken of persistence of vision, storage of characteristic of human eye. तो ये, ये कहना चाह रहा है परसिस्टेंस ऑफ विजन क्या होता है कि कोई भी पिक्चर या इमेजेस हमारे आईज में, हमारे आँख में कुछ समय तक रहते हैं। यदि मैं कोई पिक्चर को देखूँ और उस पिक्चर का जो इमेज है हमारे रेटिना पर वन बाय सिक्सटीथ सेकेंड तक उस इमेज का असर हमारे रेटिना पे होता है। इससे ये कह सकते हैं, इसे दूसरे शब्दों में ये कह सकते हैं कि इमेज जो है वन बाय सिक्सटी सेकेंड तक हमारे आईज में रहता है। तो ये होते हैं परसिस्टेंस ऑफ विजन, जो कि ह्यूमन आईज का एक कैरेक्टरिस्टिक्स है। जो है Image Continuity के आज हम लोग जो जो पढ़ेंगे, जो जो समझेंगे, वो मैं पहले आपको दिखाता हूँ आज का सेशन क्या क्या होगा। आउटलाइंस ऑफ सेशन, सबसे पहला टर्म जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे basics of Image Continuity in television. क्या बेसिक्स हैं Image Continuity का एक पर्टिकुलर टेलीविजन में, वो देखेंगे। Parameters of Image Continuity in television, और third one is vertical and horizontal scanning in the television. तो ये तीनों चीज़ हम लोग आज देखेंगे, समझेंगे। चलिए चलिए बात करते हैं बेसिक्स ऑफ Image Continuity के बारे में। बेसिक्स ऑफ Image Continuity क्या है उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले आप यहाँ देखिए, TV picture element of the frame produce by scan process और that illusion of continuous is in created. तो यह यहाँ पर ये कहना चाह रहा है कि जो भी हमारे टीवी के पिक्चर एलिमेंट होंगे किसी भी फ्रेम में, फ्रेम का सेंस यहाँ पर ये है कि कोई इमेज है हमारे पास, लीजिए ये एक फ्रेम है और इस फ्रेम के अंदर ही हमारा इमेज स्कैन होता है, ठीक है। तो किसी भी टेलीविज़न के जो पिक्चर एलिमेंट होते हैं, किसी भी फ्रेम के जो पिक्चर एलिमेंट है वो प्रोड्यूस होता है, उसे बनाया जाता है किसके द्वारा, बाय the scanning process. और यही जो स्कैनिंग होता है, ये स्कैनिंग इतना फास्ट होता है कि हमारे आईज को ये कंटिन्यूस दिखता है। मतलब क्या, illusion of continuity is created. ये illusion of continuity is created ये जो बता रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि ये स्कैनिंग प्रोसेस इतना फास्ट होता है कि हमें जो इमेज होते हैं वो कंटिन्यूस दिखाई देते हैं। मतलब कंटिन्यूस का मतलब यहाँ ये है कि लगातार, without any disturbance, without any breakage.
मतलब इमेज में एक कंटिन्यूटी दिखाई दे, देखने को मिलेगा, जहां पर इमेज किसी भी तरह से टूटेगा नहीं, स्प्लिट नहीं होगा हमारा इमेज। और ये क्यों नहीं होगा? क्योंकि स्कैनिंग प्रोसेस इतना फास्ट होता है कि उस वो स्कैनिंग इतना फास्ट होता है तो मुझे ऐसा लगता है हम लोग को कि इमेज क्या है, कंटिन्यूस है, कहीं भी ब्रेक नहीं हुआ है। तो ये जो स्कैनिंग प्रोसेस है यही एक अहम रोल प्ले करता है। Illusion of continuity is created, मतलब इमेज को कंटिन्यूटी, इमेज का कंटिन्यूस फॉर्म को बनाए रखना। Human eyes can, human eyes can see videos with continuity if 16 frames per second is scanned. तो ये बोला जा रहा है कि एक सेकेंड में, एक सेकेंड में सिक्सटी, सिक्सटी फ्रेम, सिक्सटी फ्रेम को स्कैन किया जा सकता है और हम उस, इस, उस इमेज को देख सकते हैं। Human eyes can see the video with continuity. तो हम कोई भी वीडियो यदि देखते हैं वो कंटिन्यूस है, किसी भी तरह का उसमें कुछ गलत नहीं है या किसी भी तरह का उसमें स्प्लिट नहीं हुआ है, वो इमेज टूटा नहीं है, तो वो ये हम तभी देख पाएंगे जब हमारा और हमारा जो है एक सेकेंड में 60 फ्रेम स्कैन होता है। तो ये एक ऐसा कंडीशन है जहां पर हमारा आईज इजीली वीडियो को विदाउट एनी डिस्टर्बेंस और विदाउट एनी डिले सिग्नल को या वीडियो को या पिक्चर को देख सकते हैं हम ऑन the screen. हाँ, थर्ड कॉन्सेप्ट हमारा ये है कि human eyes can not separate two frames. मतलब ये बोलना चाह रहा है कि ह्यूमन आई वो दो फ्रेम को सेपरेट नहीं कर सकता है। मतलब दो फ्रेम यदि सेपरेट हो जाते हैं तो हमारा कहीं ना कहीं डिसकंटिन्यूस हो जाएगा, पिक्चर में कंटिन्यूटी मेंटेन नहीं होगा। इसका मतलब ये हुआ human eyes can not separate two frames if frames are scanned one by sixty second per frame. यदि एक फ्रेम को, आप समझिए इस टर्म को जो मैं बताना चाह रहा हूँ, इसके पहले के लाइन में जो मैंने बताया था कुछ वो इस तरह से था कि एक 16 फ्रेम को एक सेकेंड में स्कैन किया जाता है। इसका मतलब ये हुआ हमारा आईज जो देख पाएगा वो एक सेकेंड में यदि 60 फ्रेम स्कैन होता है, इसका मतलब एक फ्रेम को स्कैन करने में कितना समय लगेगा, one by sixty second, sixty second. मतलब एक सेकेंड का सोलहवां हिस्सा जो है वो काफ़ी है एक फ्रेम को स्कैन करने के लिए। आप सोच सकते हैं कि एक फ्रेम, ये जो आपको फ्रेम दिख रहा है ये कितने कम अंतराल में ये पूरा का पूरा फ्रेम स्कैन हो जाता है। मात्र इसे जो समय लगेगा वन बाय सिक्सटी सेकेंड ही लगेगा इसे एक फ्रेम को स्कैन करने में। और यदि ये इस तरह से स्कैनिंग होता है तो कभी भी पिक्चर में डिसकंटिन्यूटी नहीं आएगा, हमेशा पिक्चर हमें कंटिन्यूस दिखेगा। और इसी बात को यहाँ बोला गया है if frames are scan with one sixty second per frame. यदि एक फ्रेम को वन बाय सिक्सटी सेकेंड में स्कैनिंग हो जाएगा तो हमारा आईज इजीली किसी भी पिक्चर को कंटिन्यूअस फॉर्म में देख पाएगा और दो फ्रेम सेपरेट नहीं होंगे। जैसा कि मैंने इसके पहले आपको दिखाया था, एक मूवी में जो सीन था उसके जो फेस थे वो स्प्लिट हो रहा था, वो कंटिन्यूअस नहीं था। इसका मतलब वहाँ क्या हुआ होगा, वहाँ ये हुआ होगा कि उसे एक फ्रेम को स्कैन करने में वन बाय सिक्सटीन्थ सेकेंड से ज़्यादा समय लग गया होगा, जिसके कारण वो डिसकंटिन्यूअस हो गया और हमारा Image Continuity मेंटेन नहीं रख पाया। तो किसी भी इमेज को कंटिन्यूअस बनाए रखने के लिए एक फ्रेम को जो स्कैनिंग टाइमिंग है वो वन सिक्सटी सेकेंड होना चाहिए। अगला हमारा Image Continuity में ही अगला जो टॉपिक है वो है parameters of image continuity in television. मतलब कौन से पैरामीटर है जो Image Continuity को इफेक्ट करते हैं, ठीक है, उस पर जो किसका असर होता है Image Continuity पे। सबसे पहले हमारा उसमें ये पार्ट आप देखेंगे, उसमें जो सबसे अहम रोल होता है हॉरिजॉन्टल स्कैनिंग और वर्टिकल स्कैनिंग। ये हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल स्कैनिंग क्या है मैंने पहले भी बता रखा है। अब फिर से आप इसे समझिए कि इमेज को कंटिन्यूअस फॉर्म में बनाए रखने के लिए स्कैनिंग प्रोसेस का बहुत अहम रोल होता है। उसमें भी हॉरिजॉन्टल स्कैनिंग और वर्टिकल स्कैनिंग। स्कैनिंग जितना फास्ट होगा उतना अच्छा हमें इमेज का कंटिन्यूटी देखने को मिलेगा। कहने का मतलब एक फ्रेम को 160 सेकेंड में यदि वो स्कैन कर लेता है तो हमारे लिए बेहतर एक इमेज कंटिन्यूअस फॉर्म में मिलेगा। उसी तरह से वर्टिकल इमेजिंग होते हैं। तो हम चलिए देखते हैं कि हॉरिजॉन्टल स्कैनिंग होता है तो करंट और टाइम का क्या रिलेशन होता है, करंट किस तरह से फ्लक्चुएट करते हैं जब हॉरिजॉन्टल स्कैनिंग में ट्रेस और रिट्रेस होते हैं। सिमिलरली जब वर्टिकल स्कैनिंग होंगे तो उस समय करंट और टाइम का क्या रिलेशन होगा और किस तरह से ट्रेसिंग टाइम में कितना करंट फ्लो होगा और रिट्रेसिंग टाइम में करंट के साथ क्या होगा विथ रिस्पेक्ट टू टाइम। तो चलिए देखते हैं जो पैरामीटर्स हैं हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल स्कैनिंग इसके बारे में। हॉरिजॉन्टल स्कैनिंग, हॉरिजॉन्टल स्कैनिंग मैंने जैसे पहले बताया कि स्कैनिंग का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है किसी भी इमेज को कंटिन्यूअस बनाने के लिए। इमेज और यदि स्कैनिंग फास्ट हो रहा है जो कि हमें दिखता भी नहीं है कि हमारे आईज इस स्कैनिंग प्रोसेस को डिटेक्ट नहीं कर पाता है, इसीलिए हमें जो इमेज है वो कंटिन्यूअस मिलते हैं। अब देखते हैं कि क्या होता है करंट और टाइमिंग रिलेशन। यदि हॉरिजॉन्टल स्कैनिंग हो रहा हो तो करंट में क्या फ्लक्चुएशन होंगे, करंट और टाइम में क्या रिलेशन होगा। जैसा कि आप देख रहे हैं कि फर्स्ट लाइन यहाँ से स्कैनिंग हुआ, ठीक है, जैसे ही स्कैनिंग हुआ आप करंट को देखिए, ये करंट इस तरह से क्या होता है, लीनियरली, लीनियरली ये करंट इंक्रीज होता है विथ रिस्पेक्ट टू टाइम। जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाएगा करंट में इंक्रीमेंट होगा, लेकिन जैसे ही ट्रेस होने के बाद जैसे ही ये रिट्रेस के लिए जाएंगे, मतलब बैक जाएंगे, वापस जब जाते हैं उस समय करंट का किसी भी तरह का करंट देखने को नहीं मिलता है और हमारा जो है क्या होता है, वो फिर से स्टार्ट, ये जो ये जो टाइमिंग देख रहे हैं रिट्रेसिंग का टाइमिंग है, और यहाँ रिट्रेसिंग होता है जहाँ करंट फॉल होता है, और फिर से फिर से क्या होगा, ट्रेसिंग होगा, रिट्रेसिंग होगा, ट्रेसिंग होगा, रिट्रेसिंग होगा। इस तरह से जो हमारा हॉरिजॉन्टल स्कैनिंग में जो यहाँ देखने को मिल रहा था उसी का ये क्या है, करंट और टाइमिंग का फॉर्म है। जो डॉट डॉट लाइन्स है वो रिट्रेस को बताएगा और जो सॉलिड लाइन है वो ट्रेस को बताएगा, जैसा कि आप इस फ्रेम में भी देख सकते हैं और इस करंट वर्सेस टाइम के ग्राफ में भी देख सकते हैं। तो इस तरह का चीज़ यहाँ पर देखने को मिलता है हॉरिजॉन्टल स्कैनिंग में। तो हॉरिजॉन्टल स्कैनिंग में जो करंट और टाइमिंग का रिलेशन है वो सिंपली आप देख सकते हैं, ट्रेसिंग के समय करंट लीनियरली ग्रो करता है और रिट्रेसिंग के समय और रिट्रेसिंग के समय ये इस तरह से डॉट डॉट आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर कितना टाइमिंग होता है, मतलब जीरो से जब जब एक पूरा लाइन ट्रेस और रिट्रेस होता है तो उस समय क्या कितना टाइम टेकन होगा, कितना समय लगेगा, और ये जो एक टाइम पीरियड है, मतलब ट्रेसिंग और रिट्रेसिंग मिला करके जो टाइमिंग बनेगा, जो टाइम पीरियड होंगे, उस टाइम पीरियड को यदि हम रिवर्स करते हैं, वन बाय टाइम पीरियड करेंगे, तो वहाँ से हम फ्रीक्वेंसी भी कैलकुलेट कर सकते हैं। इसका मतलब ट्रेस करने में लगा समय प्लस रिट्रेस करने में लगा समय, इस दोनों टाइम को जब हम जोड़ेंगे, एडिशन करेंगे तो टाइम पीरियड मिलेगा, और उस टाइम पीरियड को जब हम वन बाय उस टाइम पीरियड को हम करेंगे तो वो फ्रीक्वेंसी मिल जाएगा हमें। और इस तरह से फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट हम कर सकते हैं हॉरिजॉन्टल स्कैनिंग में ट्रेसिंग और रिट्रेसिंग के दौरान। जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो एक टाइम पीरियड है वो 64 माइक्रो सेकेंड होता है। मतलब क्या, ट्रेस और रिट्रेस करने में लगा समय, ट्रेसिंग ट्रेसिंग और रिट्रेसिंग करने में जो समय लगता है उस समय को हम टाइम पीरियड कहते हैं, और वो जो लगता है वो 64 माइक्रो सेकेंड लगता है। तो आप सोच सकते हैं कितना छोटा यह टाइम है, कितना स्मॉल टाइम है, और इस टाइम में एक ट्रेस और एक रिट्रेस हो जाता है हमारा एक लाइन, ठीक है। और यहाँ पर इस बात को और बताया गया है, ट्रेसिंग के समय जो समय लगता है वो 52 माइक्रो सेकेंड लगता है, और जो रिट्रेसिंग का समय होता है उसमें 12 माइक्रो सेकेंड लगते हैं। इसका मतलब 52 और प्लस 12 ये हम करेंगे तो 64 माइक्रो सेकेंड हमें लगेगा। मतलब एक लाइन को ट्रेस और उसी लाइन को रिट्रेस करने में लगा समय 64 माइक्रो सेकेंड लगता है। और इस तरह से हम यदि हमारे पास टाइम आ चुका है one by sixty four micro second, तो आपको पता होना चाहिए one by time equal to क्या होता है, वो फ्रीक्वेंसी होता है। इसका मतलब हम one by four micro second को यदि कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ से कुछ ना कुछ फ्रीक्वेंसी आएगा और वही फ्रीक्वेंसी हमारा क्या कहलाता है कि किसी भी हॉरिजॉन्टल स्कैनिंग में फ्रीक्वेंसी क्या है तो हम यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आप इस बात को ध्यान रखिएगा कि ये जो माइक्रो सेकेंड है, ये जो माइक्रो सेकेंड है, माइक्रो सेकेंड का मतलब क्या होता है, ten to the power minus six. यदि सिक्सटी फोर माइक्रो सेकेंड है तो sixty four into ten to the power minus six, ये क्या कहलाएगा, सेकेंड में कहलाएगा। तो ये हमारा पूरा का पूरा एक टाइम पीरियड है एक लाइन को ट्रेस और रिट्रेस करने में। तो ये हमारा एक तरह से टाइम पीरियड है किसी भी लाइन को ट्रेसिंग और रिट्रेसिंग में लगा समय। इसी तरह से आप बेसिक्स है हमारे पास, वो बेसिक्स कुछ इस तरह से हॉरिजॉन्टल स्कैनिंग में कितने लाइन का स्कैनिंग पॉसिबल है। तो जो आपको यहाँ समझना है कि एक सिंगल फ्रेम में यदि मैं एक फ्रेम की बात करूँ, ये हमारा एक फ्रेम है, तो इसमें टोटल 625 लाइंस होंगे हॉरिजॉन्टली जो स्कैन हो पाएंगे। मतलब ट्रेसिंग रिट्रेसिंग ट्रेसिंग रिट्रेसिंग, इस तरह जो ट्रेस रिट्रेस होता है तो टोटल, टोटल 625 लाइंस को स्कैन किया जा सकता है हॉरिजॉन्टली, किसमें, हॉरिजॉन्टल स्कैनिंग में, ठीक है, विद इन वन फ्रेम, एक फ्रेम के अंदर 625 लाइन का स्कैनिंग होता है हॉरिजॉन्टली। इस बात को आपको ध्यान रखना है, ऑब्जेक्टिव में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सिमिलरली अब वर्टिकल स्कैनिंग होता है। वर्टिकल स्कैनिंग भी मैंने पहले बताया है कि Image Continuity को कहीं ना कहीं वो इफेक्ट करता है। तो वर्टिकल स्कैनिंग क्या आता है, सिंपली आप देखिए, ये जो आप देख रहे हैं ये वर्टिकल स्कैनिंग है, ये ऊपर की ओर बढ़ेगा, टॉप टू बॉटम की ओर जाएगा और यहाँ वर्टिकल स्कैनिंग होता है, यहाँ भी ट्रेसिंग और रिट्रेसिंग होता है। और सिमिलरली यहाँ भी हमारा क्या होगा, वर्टिकल स्कैनिंग का जो करंट होगा उसका रिलेशन, उसका रिलेशन टाइम के साथ निकाला गया है। सेम वे में कि यहाँ भी रिट्रेस होगा तो एक समय लगेगा, रिट्रेस में समय लगेगा, दोनों टाइम को यदि ऐड करते हैं तो हमारा टोटल टाइम पीरियड बनेगा कि वर्टिकल स्कैनिंग में जो समय लगेगा वो भी समय हम यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं। सिमिलरली सेम कॉन्सेप्ट है जो हॉरिजॉन्टल स्कैनिंग है। तो कहीं ना कहीं स्कैनिंग हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट टर्म हो जाता है इमेज को कंटिन्यूअस बनाए रखने में, और ये प्रोसेस काफ़ी फास्ट होता है और इस प्रोसेस के कारण हमारा इमेज एक कंटिन्यूअस फॉर्म में मेंटेन रहता है।